हेलो गाइस टेकरीवी फोरीज चैनल पर आपका फिर से स्वागत है आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा Redmi Note 5 के अगले स्टेबल अपडेट MIUI वर्जिन 10.2.3.0 के बार में इसके फीचर्स कहोंगे और इसका रिलीस डेट कब होगा तो अगर आपके पास भी Redmi Note 5 का डिवाइस है तो इस वीडियो को बिना स्किप के पूरा इंट तक जरूर देखेगा इस वीडियो को लाइक जरूर ठोक देना, शेर कर देना इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ तो दोस्तों बिना किसी देरी के Redmi Note 5 के MIUI 10.2.3.0 के स्टेबल अपडेट के बार में छेलिए जानते हैं वो करेंटली MIUI 10.0.4.0 के स्टेबल अपडेट पे वर्क कर रहा है तो जैसा मैंने इधर पे लिखा है Redmi Note 5 इस करेंटली रणिंग ऑन MIUI 10.0.4.0 स्टेबल अपडेट एंड हैसन्ट गोट एनी न्यू अपडेट विखाज फॉर चाइनीज न्यू यर हॉलिडेवेकेशन फॉर शाओमे डेवलपर्स तो इसका मतलब यह कि Redmi Note 5 का डिवाइस जिनके पास भी है उनका डिवाइस अभी MIUI 10.0.4.0 के स्टेबल अपडेट पे वर्क कर रहा है खत्म होगा तो शाओमी डेवलपर्स फिर से स्टार्ट कर देंगे काम करना Redmi Note 5 के इस अपडेट 10.2.3.0 के स्टेबल अपडेट के ऊपर तो दोस्तों मैं आपको इधर और एक चीज़ बताना चाहूंगा यह MIUI 10.2.3.0 का स्टेबल अपडेट जो है वो Redmi Note 5 के Chinese users यानि Chinese ROM को देखने को मिल चुका है 10.2.3.0 का स्टेबल अपडेट और अगर हम लोग इसके फीचर के बारे में बात करें तो पहला मेजर फीचर यह है कि many changes will be there in the app vault तो दोस्तों इसका मतलब यह है कि अगर Redmi Note 5 की आप user हो और अगर आप app vault में जाके देखोगे तो इस update में आपको बहुत सारे changes देखने को मिलेंगे अपने app vault में Redmi Note 5 की device में अगर हम लोग बात करें दूसरे फीचर की तो वो है battery percentage inside the battery icon तो जो भी battery percentage का value होता था वो जैसा आपको पता है कि battery percentage के icon के बाहर battery percentage का value दिखाता था लेकिन इस update के बाद से आपको battery percentage का value होता है जो भी हो जाए 82% हो या कुछ भी वो battery percentage की icon के अंदर दिखाई पड़ेगा तो ये भी एक major feature है और battery icon का color change यानि battery icon का जो color पहले आपको दिखाई देता था उसका अभी new color change होके आपको दिखाई देने को मिलेगा और इसमें hide apps feature भी आपको देखने को मिलेगा तो इसका मत्सला यह ही कि अगर आप किसी से एक app को हाईट करना चाहते हैं या किसी को नहीं दिखाना चाहते हैं कि आपके अपास यह application है अपने phone में तो इस feature से आप अपने apps को हाईट कर सकते हैं किसी से और फिर unhide भी कर सकते और अगर बात करें gallery के features के, तो gallery में अब लोग multiple images को select करके collage mode को enter कर सकते हैं और multiple images को एक ही image में लाके edit कर सकते हैं, ये collage mode के वज़े से हैं और a lot of new editing features in the gallery, तो बहुत सारे नए editing features भी देखने को मिलेंगे, आपके gallery के application में इस update के बाद battery performance के बार में बात करें, तो battery performance में बहुत improvement आपको देखने को मिलेगा, और faster and smoother performance आपको देखने को मिलेगा इस update के बाद, अपने Redmi Note 5 के device में और जो security के app में जो user interface आपको अभी नजर आ रहा है, इस update के बाद आपको बहुत नया user interface, एकदम changed user interface आपको देखने को मिलेगा, बहुत सारे नए user interface के elements आपको देखने को मिलेगे इस update के बाद, अगर हम लोग बात करें portrait mode की feature के, तो portrait mode आपको rare camera में देखने को मिल जाएग इस update के बाद, तो दोस्तों ये है features के बार में discussion, और अगर हम लोग बात करें इसके release date की, जो बहुत बड़ा question है, Redmi Note 5 के users के लिए, तो release date के बार में मैं अगर बात करूं, तो will start rolling out before 22nd February, और the last week of February 2019, तो दोस्तों, ये जो MIUI 10.2.3.0 का stable update है, वो Redmi Note 5 के users को roll out होना start होगा 22nd February से पहले या फिर ये हो सकता है, last week of February 2019 तक भी, तो दोस्तों ये थी information Redmi Note 5 के users के लिए 10.2.3.0 का stable update के features क्या होंगे, release date आपको कब तक देखने को मिलेगा, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को like ज़रूर ठोक जेना, share कर देना इस वीडियो को, और अगर आपको कोई query हो जो comment section में जरूर पोशे लेना, मैं तुरंत reply करने की पूरी कोशिश करूँगा, ऐसे exciting वीडियो में मैं आपको दोबारा मिलूँगा, तब तक के दे, peace out